नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में, जो कि छत्तीसगढ़ में आयोजित होने वाले सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए उपयोगी है। पहला प्रश्न है, 1920 में महात्मा गांधी के साथ निम्नलिखित में से किस मुस्लिम नेता का छत्तीसगढ़ आगमन हुआ था? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी मौलाना शौकत अली। 20 दिसंबर 1920 को महात्मा गांधी मौलाना शौकत अली के साथ रायपुर आए और इसका उद्देश्य था कंडेर नहर सत्याग्रह धमतरी में भाग लेने हेतु। अगला प्रश्न, पाइक किस जनजाति से संबंधित है? पाइक का अर्थ है पैर सैनिक और कंवर जनजाति का परंपरागत कार्य सैन्य कार्य है। इस तरह से इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए कंवर। पाइक कंवर जनजाति से संबंधित है। अगला प्रश्न, छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी अरूप कुमार गोस्वामी। अरूप कुमार गोस्वामी जो कि चौदहवें क्रम के छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश है। अगला प्रश्न, ककसार किस जनजाति का नृत्य है? तो दिए गए ऑप्शन में ककसार मुरिया जनजाति का नृत्य है। अगला प्रश्न, छत्तीसगढ़ परिचय पुस्तक के लेखक कौन है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी बलदेव प्रसाद मिश्र। छत्तीसगढ़ परिचय पुस्तक के लेखक है बलदेव प्रसाद मिश्र। अगला प्रश्न, बाबू रेवाराम कहाँ के निवासी थे? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी रतनपुर। बाबू रेवाराम रतनपुर के निवासी थे। अगला प्रश्न, छत्तीसगढ़ में मराठा शासन काल में निम्नलिखित व्यक्ति सूबेदार के रूप में पदस्थ हुए: विट्ठल दिनकर, केशव गोविंद, बीकाजी गोपाल, महिपत राव दिनकर। इनके सही कालक्रम को चुनिए। तो छत्तीसगढ़ के प्रथम मराठा सूबेदार थे महिपत राव दिनकर, उसके बाद विट्ठल दिनकर, केशव गोविंद, फिर उसके बाद बीकाजी गोपाल। इस तरह से इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी चार एक दो तीन। अगला प्रश्न, सुमेलित कीजिए। सूची एक में लिखा है घटनाओं के बारे में, छत्तीसगढ़ रेलवे का बंगाल नागपुर में विलय, रुद्री नहर का निर्माण, रायपुर में सेंट पॉल स्कूल की स्थापना, रायपुर में छत्तीसगढ़ महाविद्यालय प्रारंभ। और सूची दो में लिखा है वर्ष के बारे में अठारह सौ तिरानवे, अठारह सौ सत्तासी, उन्नीस सौ अड़तीस और उन्नीस सौ बारह। तो छत्तीसगढ़ रेलवे का बंगाल नागपुर रेलवे में विलय अठारह सौ सत्तासी में हुआ था, रुद्री नहर का निर्माण उन्नीस सौ बारह में, रायपुर में सेंट पॉल स्कूल की स्थापना अठारह सौ तिरानवे में और रायपुर में छत्तीसगढ़ महाविद्यालय का प्रारंभ उन्नीस सौ अड़तीस में हुआ था। इस तरह से इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, सीता बेंगरा के गुफा में निर्मित नाट्यशाला कहाँ स्थित है?
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी रामगढ़ में। सीता बेंगरा के गुफा में निर्मित नाट्यशाला रामगढ़ में स्थित है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित कथन पढ़िए। पहला कथन दिया है, 8 अगस्त 1941 को व्यक्तिगत सत्याग्रह में भाग लेने वाले छत्तीसगढ़ के कार्यकर्ताओं को ललितपुर के पास गिरफ्तार किया गया। दूसरा कथन लिखा है, इन कार्यकर्ताओं में ज्वाला प्रसाद मिश्र एवं यदुनंदन प्रसाद श्रीवास्तव सम्मिलित थे। तीसरा कथन लिखा है, पंडित रविशंकर शुक्ला ने इन कार्यकर्ताओं का नेतृत्व किया था। सही उत्तर चुनिए। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी एक एवं दो सही है। 8 अगस्त 1941 को व्यक्तिगत सत्याग्रह में भाग लेने वाले छत्तीसगढ़ के कार्यकर्ताओं को ललितपुर के पास गिरफ्तार किया गया और इन कार्यकर्ताओं में ज्वाला प्रसाद मिश्र एवं यदुनंदन प्रसाद श्रीवास्तव सम्मिलित थे। अगला प्रश्न, जाजल्य देव महोत्सव किस स्थान पर आयोजित होता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी जांजगीर में। यह त्यौहार कलचुरी शासक जाजल्य देव प्रथम को समर्पित है, जो जांजगीर शहर के संस्थापक है। अगला प्रश्न, बस्तर दशहरा के आयोजन की कुल अवधि कितने दिन की होती है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी पचहत्तर दिन। बस्तर दशहरा के आयोजन की कुल अवधि पचहत्तर दिन की होती है। अगला प्रश्न, गंगा दशहरा कब मनाया जाता है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी ज्येष्ठ माह में। गंगा दशहरा ज्येष्ठ माह में मनाया जाता है। अगला प्रश्न, बड़े भजन का रामनामी मेला किस माह में लगता है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए पौष माह में। बड़े भजन का रामनामी मेला पौष माह में लगता है। अगला प्रश्न, इनमें से कौन एक विशेष पिछड़ी जनजाति है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। छत्तीसगढ़ में सात विशेष पिछड़ी जनजाति है, जिसमें से पांच केंद्र सरकार द्वारा घोषित और दो राज्य सरकार द्वारा घोषित है। केंद्र सरकार द्वारा घोषित पांच विशेष पिछड़ी जनजाति है अबुझमाड़िया, बैगा, बिरहोर, कमार और कोरवा। इसी तरह से राज्य सरकार द्वारा घोषित दो विशेष पिछड़ी जनजाति है भुंजिया और पंडो। अगला प्रश्न, हल्बी किस भाषा परिवार से संबंध है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए आर्य। हल्बी आर्य भाषा परिवार से संबंध है। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा नाम एक भाजी का नहीं है? तो दिए गए ऑप्शन में इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी रमकेरिया। बाकी तीनों ही ऑप्शन करमत्ता, लाल और अमारी, ये तीनों ही भाजी के नाम है। अगला प्रश्न, छत्तीसगढ़ शासन द्वारा किशोर साहू सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है?
इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए फिल्म। छत्तीसगढ़ शासन द्वारा किशोर साहू सम्मान फिल्म के क्षेत्र में दिया जाता है। अगला प्रश्न, नानकुंटूरा बुलक बुलक के पार बांधे का तात्पर्य क्या है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी सुई धागा। नानकुंटूरा बुलक बुलक के पार बांधे का तात्पर्य सुई धागा से है। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन बस्तर अंचल की बोली नहीं है? तो दिए गए ऑप्शन में ऑप्शन डी सादरी बस्तर अंचल की बोली नहीं है, जबकि गोंडी, हल्बी और भतरी ये तीनों ही बस्तर अंचल की बोली है। अगला प्रश्न, किस जनजाति के नाम पर नाट प्रसिद्ध है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी भतरा। भतरा नाट अनोखे प्रकार का नाटक करते हैं, इसलिए नाटक का यह रूप भतरा नाट के रूप में लोकप्रिय है। अगला प्रश्न, एशिया का दूसरा सबसे बड़ा चर्च कहाँ स्थित है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी कुनकुरी में। एशिया का दूसरा सबसे बड़ा चर्च जशपुर जिले के कुनकुरी में स्थित है। अगला प्रश्न, छत्तीसगढ़ में ऊर्जा का मुख्य स्रोत कौन सा है? तो दिए गए ऑप्शन में इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए तापीय ऊर्जा। छत्तीसगढ़ में ऊर्जा का मुख्य स्रोत तापीय ऊर्जा है। अगला प्रश्न, दिसंबर 2018 में छत्तीसगढ़ विधानसभा में कुल कितनी महिला विधायक निर्वाचित हुई है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी तेरह। दिसंबर 2018 में छत्तीसगढ़ विधानसभा में कुल तेरह महिला विधायक निर्वाचित हुई है। अगला प्रश्न, छत्तीसगढ़ में दंतेश्वरी मैया सहकारी चीनी उत्पादक फैक्ट्री मर्यादित की स्थापना किस जिले में की गई है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी बालोद। छत्तीसगढ़ में दंतेश्वरी मैया सहकारी चीनी उत्पादक फैक्ट्री मर्यादित की स्थापना बालोद जिले में की गई है। अगला प्रश्न, ठाकुर जगमोहन सिंह की रचना कौन सी है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी श्यामा स्वप्न। ठाकुर जगमोहन सिंह की प्रमुख रचनाएं हैं प्रेम संपत्ति लता, श्यामा लता, श्यामा सरोजनी तथा श्यामा स्वप्न आदि। अगला प्रश्न, छत्तीसगढ़ के मुख्य सचिव है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी श्री अमिताभ जैन। छत्तीसगढ़ के मुख्य सचिव है श्री अमिताभ जैन, जो कि बारहवें क्रम का है। अगला प्रश्न, छत्तीसगढ़ राज्य महिला आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए श्रीमती किरणमयी नायक। छत्तीसगढ़ राज्य महिला आयोग के अध्यक्ष श्रीमती किरणमयी नायक है। अगला प्रश्न, छत्तीसगढ़ का प्रथम एथेनॉल संयंत्र स्थापित किया जाएगा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी कबीरधाम। कवर्धा के भोरमदेव सहकारी शक्कर कारखाने में एथेनॉल संयंत्र स्थापित किया जा रहा है। अगला प्रश्न, छत्तीसगढ़ का पहला चाइल्ड केयर सेंटर कहाँ है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी बालोद में। छत्तीसगढ़ का पहला चाइल्ड केयर सेंटर बालोद में स्थित है। Thanks for watching. जय हिंद।